उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड समेत देश के कई राज्यों में कांवड़ यात्रा के चलते दुकानों के ऊपर नेम प्लेट लगाने का आदेश दिया गया था। बाद में इस आदेश पर सुप्रीम कोर्ट ने रोक लगा दी थी और इस मुद्दे पर पक्ष विपक्ष ने जमकर बहस भी की। लेकिन अब यह मामला पड़ोसी मुल्क पाकिस्तान से होते हुए America में भी पहुंच गया है। पाकिस्तान भारत को नीचा दिखाने में कोई कसर नहीं छोड़ सकता। कई दफा देखा गया है कि किस तरह पाकिस्तान भारत के मुद्दे उठाता है और पाकिस्तान को फिर मुंह की खानी पड़ती है। दरअसल पाकिस्तानी पत्रकार ने भारत के नेम प्लेट वाले मुद्दे को व्हाइट हाउस की प्रेस ब्रीफिंग में उठा दिया। पाकिस्तान के पत्रकार ने प्रेस ब्रीफिंग के दौरान मैथ्यू मिलर से सवाल किया कि भारत में बीजेपी शासित प्रदेशों में मुस्लिम दुकानदारों से उनके नाम लिखने के आदेश पर आप क्या सोचते हैं, जिस पर अमेरिकी विदेश विभाग की प्रवक्ता मैथ्यू मिलर ने कहा कि भारतीय सुप्रीम कोर्ट ने कांवड़ यात्रा रूट पर भोजनालयों पर नेमप्लेट लगाने पर अंतरिम रोक लगा दी है, इसलिए वे निर्देश वास्तव में प्रभावी नहीं है। जब मैथ्यू मिलर से पाक जर्नलिस्ट ने पूछा कि आप इस आदेश के बारे में क्या सोचते हैं, तो मिलर ने जवाब दिया, हमने उन खबरों को देखा है, हमने ये देखा है कि भारतीय सुप्रीम कोर्ट ने 22 जुलाई को उस आदेश पर अंतरिम रोक लगाई है, इसलिए वे वास्तव में प्रभाव में नहीं है। हम हमेशा दुनिया में कहीं भी धर्म और आस्था की आजादी के अधिकार के सम्मान को बढ़ावा देने और संरक्षण के लिए प्रतिबद्ध है। हमने सभी धर्मों को मनाने वालों के लिए सेम ट्रीटमेंट की जरूरत पर अपने इंडियन काउंटर पार्ट्स के साथ बातचीत की है। इस दौरान उन्होंने इस मुद्दे पर सुप्रीम कोर्ट की अंतरिम रोक का भी स्वागत किया और इसे एक पॉजिटिव कदम बताया। वहीं आपको याद दिला दें और बता दें कि यूपी सरकार के आदेश पर सुप्रीम कोर्ट में रिट फाइल की गई थी, जिस पर सुनवाई करते हुए जस्टिस हृषिकेश राय और जस्टिस एस वी एन भट्टी की पीठ ने कुछ अहम टिप्पणी की। जजों ने कहा कि दुकानदारों को मालिक की पहचान बताने के लिए मना नहीं किया जा सकता है। हाँ, ये जरूर है कि दुकानदारों को यह बताना होगा कि उनके यहाँ शाकाहारी या मांसाहारी कौन सा खाना मिलता है। वहीं आगे आपको बता दें कि उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, उत्तराखंड और दिल्ली सरकार से सुप्रीम कोर्ट ने इस फैसले पर 26 जुलाई तक जवाब मांगा है। कोर्ट ने आदेश देते हुए कहा कि हम इस निर्देश को तत्काल रोकने का आदेश देते हैं। खाद्य विक्रेताओं को अब नेम प्लेट लगाने की जरूरत नहीं है। वो किस तरह का खान पान परोस रहे हैं ये जरूर बता दें, उन पर नाम बताने के लिए दबाव नहीं बनाया जा सकता। कोर्ट ने कहा है कि अधिकारी यह तय करे कि दुकानों पर साफ सफाई का ख्याल रखा जा रहा है या नहीं। Food safety and standard act 2006 का पालन हो रहा है या नहीं, ये भी खास ध्यान रखा जाए। साथ ही स्ट्रीट वेंडर्स एक्ट 2014 का भी पालन हो। पुलिस बिना किसी संवैधानिक नींव के ऐसे आदेश नहीं जारी कर सकती है। तो हमारी आज की इस खबर में बस इतना ही। अब इस पर आपकी क्या राय है हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। साथ ही देखते रहिए द न्यूज़ 15। वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।